नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
सहायक अभियंता नियुक्ति में जेपीएससी ने गलती सुधारी। Jharkhand हाई कोर्ट के जस्टिस राजेश शंकर की अदालत में सहायक अभियंता नियुक्ति के प्रारंभिक परीक्षा में आरक्षण देने के खिलाफ दाखिल याचिका पर सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान राज्य सरकार की ओर से समय दिए जाने की मांग की गई, जिसे अदालत ने स्वीकार करते हुए मामले की अगली सुनवाई 16 जून को निर्धारित की है। इस दौरान जेपीएससी की ओर से संशोधित शपथ पत्र में दाखिल किया गया है। इसमें कहा गया है कि पूर्व में दाखिल शपथ पत्र में पारा इक्कीस में प्रारंभिक परीक्षा में आरक्षण देने की बात कहना गलत है, इसलिए इसमें सुधार किया गया है। जेपीएससी ने प्रारंभिक परीक्षा में आरक्षण नहीं दिया है। गृह मंत्री अमित शाह ने मांगी रांची हिंसा की रिपोर्ट। राजभवन रांची में हिंसक प्रदर्शन को लेकर केंद्र की मोदी सरकार को भेजने के लिए रिपोर्ट तैयार कर रहा है। एक दो दिनों में यह रिपोर्ट केंद्रीय गृह मंत्रालय को भेज दी जाएगी। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने इसे बीते शुक्रवार को रांची हिंसा की घटना को लेकर राज्यपाल रमेश बैस से रिपोर्ट मांगी है। इसके बाद ही राज्यपाल ने सोमवार को पुलिस महानिदेशक समेत अन्य वरीय पदाधिकारियों को राजभवन बुलाकर रांची हिंसा की पूरी जानकारी ली। उन्होंने डीजीपी नीरज सिन्हा से भी इसे लेकर रिपोर्ट भी मांगी थी। पारा शिक्षकों का पारा गरम। Jharkhand के पारा शिक्षक प्राथमिक शिक्षकों की नियुक्ति के लिए पिछले दिनों गठित नई नियमावली को पारा शिक्षकों के साथ किया गया भद्दा मजाक बता रहे हैं। उनका कहना है कि 20 वर्षों से कार्य कर रहे पारा शिक्षकों के हितों के विरुद्ध यह नियमावली बनाई गई है, क्योंकि सहायक आचार्य के पद पर नियुक्ति होने वाले पारा शिक्षक 10 साल बाद सहायक शिक्षक बन पाएंगे, तब तक कई पारा शिक्षक सेवानिवृत्त हो जाएंगे। टेट सफल सहायक अध्यापक संघ के अध्यक्ष प्रमोद कुमार ने कहा है कि यदि इस नियमावली को जबरदस्ती थोपा गया तो पारा शिक्षक जोरदार आंदोलन करने के लिए बाध्य होंगे। Jharkhand में शराब की हो रही कालाबाजारी। Jharkhand में शराब की बिक्री की पारदर्शिता पर एक बार फिर सवालिया निशाना उठ रहे हैं। आरोप लग रहा है कि सरकारी दुकानों पर जमकर कालाबाजारी की जा रही है। साथ ही बिक्री को लेकर बनाई गई नियमावली की धज्जियां उड़ाई जा रही है। Jharkhand राज्य खुदरा विक्रेता संघ का आरोप है कि राजधानी समेत राज्य भर में शराब की बिक्री को लेकर बनाई गई नियमावली की धज्जियां उड़ाई जा रही है। शराब की दुकानों पर खरीदारी के दौरान ग्राहकों को कोई बिल नहीं दिया जा रहा। ऐसे में ग्राहकों से ज़्यादा कीमत वसूलने जाने की आशंका से इनकार नहीं किया जा सकता। किसानों को धान की बकाया राशि का भुगतान की मांग। खूंटी पहुंचे राज्य के कृषि मंत्री बादल पत्रलेख को झाविमो के पूर्व जिला अध्यक्ष दिलीप मिश्रा ने एक मांग पत्र सौंपकर खूंटी समेत राज्य भर के सभी जिलों के किसानों को धान के बकाया राशि का भुगतान करने की मांग की है। अपने पत्र में दिलीप मिश्रा ने कहा है कि धान के लगभग 14 से 15 करोड़ रुपए बकाया है। अगर किसानों को ससमय पैसा नहीं मिला तो उन्हें खरीफ के मौसम में काफ़ी परेशानियां उठानी पड़ सकती है। उन्होंने कहा है कि धान की अधिप्राप्ति में Jharkhand में अच्छा काम हुआ है, लेकिन राशि का भुगतान नहीं होना चिंताजनक है। मंत्री बादल पत्रलेख ने इस संबंध में सकारात्मक प्रयास करने का आश्वासन दिया है।
किसानों को एयरपोर्ट में कोल्ड स्टोरेज के लिए दिसंबर तक करना होगा इंतजार। Jharkhand के किसानों को एयरपोर्ट में मिलने वाली कोल्ड स्टोरेज की सुविधा के लिए दिसंबर माह तक का इंतजार करना होगा, क्योंकि बिरसा मुंडा एयरपोर्ट परिसर में पाँच मीट्रिक टन क्षमता वाले कोल्ड स्टोरेज का निर्माण कार्य जारी है, जो छह माह के अंतराल में बनकर तैयार होगा। अब तक किसानों के उत्पादित सामग्रियों को सामान्य तौर पर कार्गो विमान से रांची से अन्य शहरों के लिए भेजा जाएगा। ज्ञात हो कि एक जून को एयरपोर्ट सलाहकार समिति की बैठक में समिति के अध्यक्ष सह सांसद संजय सेठ को एयरपोर्ट प्रबंधन ने बताया था कि प्रतिदिन करीब 22 टन मटर, बीन्स, सब्जी विभिन्न शहरों में रांची से भेजी जाती है। सीएम Hemant खनन लीज मामला 28 जून को सुनवाई। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन खनन लीज मामले में अब 28 जून को भारत निर्वाचन आयोग सुनवाई करेगा। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने अपने वकील की बीमारी का हवाला देते हुए चुनाव आयोग से समय देने की मांग की थी। चुनाव आयोग ने इसे स्वीकार कर लिया है। आयोग की ओर से कहा गया है कि अब इस मामले की सुनवाई 28 जून 2022 को होगी। मालूम हो कि चुनाव आयोग इस मामले की सुनवाई की तिथि दो बार बढ़ा चुका है। मांडर विधानसभा उपचुनाव केंद्रों का किया निरीक्षण। मांडर विधानसभा उपचुनाव 23 जून को है। इसको लेकर प्रशासनिक तैयारी तेज है। शांतिपूर्ण और निष्पक्ष चुनाव को लेकर हर दिन अधिकारी विभिन्न मतदान केंद्र और चुनाव में लगे कर्मियों का आवश्यक दिशा निर्देश देते हैं। इसी कड़ी में मंगलवार को ऑब्जर्वर विवेक पांडे और व्यय ऑब्जर्वर अमित कुमार सोने ने लापुंग प्रखंड का दौरा किया। इस दौरान विभिन्न चेकनाकों का अवलोकन किया गया। साथ ही चेकनाकों पर उपस्थित स्टैटिक सर्विस लाइन टीम के पदाधिकारियों के कार्य का भी अवलोकन भी किया गया। लालू यादव इलाज कराने जाएँगे सिंगापुर। राजद सुप्रीमो लालू यादव के पासपोर्ट रिलीज मामले को लेकर मंगलवार को रांची सीबीआई की विशेष अदालत में सुनवाई हुई। अदालत ने इनकी ओर से दाखिल की गई अर्जी स्वीकार कर ली है और पासपोर्ट रिलीज करने का आदेश दे दिया है। अब लालू यादव का पासपोर्ट रिन्यूअल हो सकेगा और वे इलाज कराने सिंगापुर जा सकेंगे। आपको बता दें कि लालू यादव किडनी का इलाज कराने सिंगापुर जाएँगे। रांची हिंसा मामला, पुलिस पर गिर सकती है गाज। राजधानी रांची में हुई हिंसा के मामले में उपद्रवियों के साथ साथ पुलिस के कई जवान व अफसरों पर भी गाज गिर सकती है। जांच कमेटी पुलिस और प्रशासन से कई बिंदुओं पर जवाब तलब करेगी। अफसरों को यह बताना होगा कि घटना से पूर्व मेन रोड में जुलूस निकाले जाने को लेकर 48 घंटे पहले से चल रही तैयारियाँ की जानकारी थी या नहीं। अगर थी तो घटना न हो इसके लिए क्या उपाय किए गए। अगर घटना की जानकारी नहीं थी तो क्यों नहीं थी, किस वजह से खुफिया तंत्र को सूचना नहीं मिली।
Jharkhand में 1200 मनरेगा कर्मी की जाएगी नौकरी। Jharkhand में कार्यरत 1200 मनरेगा कर्मियों पर नौकरी जाने का खतरा मंडराने लगा है, क्योंकि ग्रामीण विकास विभाग ने इससे संबंधित एक आदेश जारी किया है, जिसमें कहा गया है कि दैनिक वेतनभोगी के रूप में विभिन्न प्रखंडों में कार्यरत कर्मियों की सेवा पर तत्काल रूप से रोक लगाने का फरमान जारी हुआ है। इससे धनबाद, बोकारो एवं गिरिडीह के 103 कर्मी प्रभावित होंगे। सूत्रों के अनुसार राज्य के ग्रामीण विकास विभाग के सचिव डॉक्टर मनीष रंजन ने सभी उपायुक्तों एवं उप विकास आयुक्तों को पत्र भेजकर कहा है कि मनरेगा अंतर्गत रीट मॉडल के तहत विभिन्न जिलों को स्वीकृत पद के अतिरिक्त कर्मियों के लिए मनरेगा मद से राशि भुगतान की मांग की गई है। संताल परगना के तीन जिलों में महिला चेयरमैन। संताल परगना में गांव की सरकार का गठन को अंतिम रूप दिया जा रहा है। इसके तहत सभी जीते हुए जिला परिषद सदस्य, मुखिया, पंचायत समिति सदस्य और वार्ड सदस्य को शपथ ग्रहण कराने की प्रक्रिया चल रही है। वहीं जिला परिषद के चेयरमैन और डिप्टी चेयरमैन का चुनाव सभी जिले में शुरू हो गया है। इसी क्रम में मंगलवार को संताल परगना के देवघर, dumka और साहेबगंज का चुनाव शांतिपूर्ण संपन्न हुआ। कहीं भी आम सहमति नहीं बन सकी, इसलिए तीनों जिलों में प्रशासन ने निर्वाचन की प्रक्रिया को पूरा करते हुए वोटिंग कराई। भगवान जगन्नाथ अब 29 जून को देंगे दर्शन। Jharkhand के सरायकेला खरसावां जिले का स्थानीय जगन्नाथ मंदिर में देव स्नान पूर्णिमा पर विशेष पूजा अर्चना की गई और भगवान जगन्नाथ, भाई बलभद्र एवं बहन सुभद्रा को स्नान कराया गया। इससे पूर्व वैदिक मंत्रोच्चारण के साथ भगवान जगन्नाथ की पूजा अर्चना की गई और स्नान कराया गया। माना जाता है कि देव स्नान पूर्णिमा से भगवान बीमार पड़ जाते हैं और अज्ञातवास में चले जाते हैं। पंद्रह दिनों तक अज्ञातवास में रहने के बाद भगवान उनतीस जून को भक्तों को नव यौवन रूप में दर्शन देंगे। उड़ीसा दौरे पर गए केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा। केंद्रीय जनजातीय मामलों के मंत्री सह स्थानीय सांसद अर्जुन मुंडा ने पड़ोसी राज्य उड़ीसा का तीन दिवसीय दौरा कर आदिवासी समुदाय के लिए किए जा रहे कार्यों का जायजा लिया। तीन दिवसीय दौरे के अंतिम दिन मंगलवार को केंद्रीय मंत्री श्री मुंडा उड़ीसा के राज्यपाल गणेशी लाल से राजभवन में शिष्टाचार भेंट की। इस दौरान अपने मंत्रालय से संचालित विभिन्न योजनाओं से राज्यपाल को अवगत कराया। इस दौरान आकांक्षी जिला कालाहांडी के दो दिवसीय दौरे के संबंध में भी उड़ीसा के राज्यपाल को अवगत कराया। साथ ही उड़ीसा में जनजातीय समुदाय के विकास के संदर्भ में परिचर्चा की। रांची हिंसा की जांच रिपोर्ट डीसी एसएसपी ने सरकार को सौंपी। रांची में जुमे की नमाज के बाद भड़की हिंसा, उपद्रव, पत्थरबाजी, बवाल और गोलीबारी की घटना में दो लोगों की मौत के मामले में उपायुक्त छवि रंजन व एसएसपी सुरेंद्र कुमार झा ने अपनी प्रारंभिक रिपोर्ट राज्य सरकार को सौंप दी है।
रिपोर्ट में इस बात का जिक्र है कि अचानक जुमे की नमाज के बाद दस हजार से अधिक संख्या में सड़क पर उतरी अनियंत्रित भीड़ को नियंत्रित करने के लिए की गई प्रशासनिक कार्रवाई में दो लोगों की जान चली गई। रिपोर्ट में यह बताया गया है कि प्रशासन को बिना सूचना दिए, बिना किसी अनुमति के एक विशेष समुदाय के लोगों ने भाजपा नेत्री नूपुर शर्मा के खिलाफ में विरोध रैली निकाली। प्रशासन को इनकी बड़ी भीड़ जुटने का अनुमान नहीं था। ममता बनर्जी की बैठक में शामिल होंगे हेमंत सोरेन की झामुमो। तृणमूल कांग्रेस के अध्यक्ष ममता बनर्जी द्वारा राष्ट्रपति चुनाव के मद्देनजर गैर भाजपा दलों की बुधवार को नई दिल्ली में बुलाई गई बैठक में Jharkhand मुक्ति मोर्चा भी शामिल होगा। पहले Jharkhand के मुख्यमंत्री सह झामुमो के कार्यकारी अध्यक्ष हेमंत सोरेन की इस बैठक में भाग लेने की बात की जा रही थी, लेकिन राजकाज में अपनी व्यस्तता को देखते हुए उन्होंने पार्टी सांसद विजय हंसदा को बैठक में भाग लेने के लिए अधिकृत किया है। हेमंत सरकार पर पचास हजार का जुर्माना। Jharkhand हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस डॉक्टर रवि रंजन व जस्टिस एस एन प्रसाद की अदालत में गढ़वा की जमीन विवाद मामले में Jharkhand सरकार पर पचास हजार रुपये का जुर्माना लगाते हुए अपील खारिज कर दिया है। अदालत ने एकल पीठ के आदेश को सही ठहराया है। अदालत ने कहा है कि एकल पीठ के आदेश में हस्तक्षेप करने की जरूरत नहीं है। अगर जमीन राज्य सरकार की जमीन है तो उन्हें टाइटल सूट के लिए उचित फोरम में जाना चाहिए। अदालत ने इस मामले में 270 दिन की देरी से अपील दाखिल करने पर राज्य सरकार को उक्त जुर्माना लगाया है। धन्यवाद।